आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, Doubtnut में आपका स्वागत है। आज का हमारा क्वेश्चन है find the inverse of matrix A and hence solve the system of linear equation x plus y plus z is equal to two, two x minus y minus z is equal to four, two y plus z is equal to one. तो हमें इस क्वेश्चन में एक मैट्रिक्स गिवन है ए, ठीक है, और एक system of linear equation given है। तो पहली चीज तो हमें फाइंड करनी है ए का इनवर्स, और दूसरी चीज हमें यहाँ पे इस इन लीनियर इक्वेशंस के इसमें हमें सॉल्यूशन फाइंड करने हैं, हमें यहाँ पे एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो इन इक्वेशंस को अगर आप ध्यान से देखो तो इसके जो कोफिशिएंट्स हैं वो matrix A के बराबर है। तो इस इक्वेशन को, इस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन को हम लिख सकते हैं A x equals to B, where A is the given matrix, X is the variable matrix and B is the matrix of the right hand side coefficient, ठीक है। जो आर एच एस में जो कोफिशिएंट है ना 2 4 1, ये बी मैट्रिक्स में आ जाएंगे, ठीक है। तो A X is equal to B, तो यहाँ से वेरिएबल मैट्रिक्स हम कैसे फाइंड करेंगे, X will be equal to A inverse into B, ठीक है। तो इसके लिए भी हमें ए इनवर्स फाइंड करना है। तो सबसे पहले तो हम ए इनवर्स ही फाइंड कर लेते हैं, जो क्वेश्चन में हमारी पहली नीड है, ठीक है। तो एक बार मैट्रिक्स कॉपी कर लेते हैं, क्या है मैट्रिक्स गिवन है, matrix A हमें यहाँ पे गिवन है 1 1 1 2 माइनस 1 1 माइनस 1 0 2 1, ठीक है। हमें फाइंड करना है ए इनवर्स, तो A inverse is equal to 1 upon determinant of A into adjoint of A, ठीक है। तो जो जो जरूरत है दोनों ही हम फाइंड कर लेते हैं। पहले तो इसकी डिटर्मिनेंट फाइंड कर लेते हैं, ये आ जाएगा यहाँ पे डिटर्मिनेंट में आ जाएगा 1 1 1 2 माइनस 1 माइनस 1 0 2 1। सॉल्व करते हैं इस डिटर्मिनेंट को, ये आ जाएगा 1 into minus 1 minus minus plus 2 minus 1 into 2 minus 0 plus 1 into 2 2 जा 4 माइनस 0, ठीक है। 1 इंटू 0 0 हो जाएगा, तो यह आ जाएगा 2 माइनस 1, ये हो जाएगा 1, 1 इंटू 1 इज 1, और यह आ जाएगा माइनस 2 और यह आ जाएगा प्लस 4। तो 1 प्लस 4 माइनस 2, तो यह आ जाएगा 5, 1 प्लस 4 आ जाएगा 5, 5 माइनस 2 आ जाएगा 3। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए जो आ गया हमारे पास वो आ गया 3 के बराबर। अब हमें फाइंड करना है adjoint, adjoint of A. Adjoint find करने के लिए हमें क्या फाइंड करना होता है, कोफैक्टर्स फाइंड करने होते हैं पहले तो, कोफैक्टर्स ऑफ ए, ठीक है। ये हमने अलग से फाइंड कर लिया है, इसको हम आगे यूज करेंगे इसमें। कोफैक्टर्स के लिए हम क्या करते हैं, मैट्रिक्स में यहाँ पे साइन कन्वेंशन पुट कर लेते हैं, ठीक है। पॉजिटिव, नेगेटिव, पॉजिटिव, ऑल्टरनेटिवली यहाँ पे चेंज होते हैं रोज और कॉलम्स में। यहाँ पे नेगेटिव, यहाँ पॉजिटिव, यहाँ नेगेटिव, यहाँ पॉजिटिव, यहाँ नेगेटिव, यहाँ पॉजिटिव, ठीक है। यहाँ पे नंबर्स आ जाएंगे अब। तो इस एलिमेंट में फर्स्ट एलिमेंट होगा हमारे पास, वो आएगा यहाँ पे वो यहाँ पे आएगा ये वाली डिटर्मिनेंट, ठीक है, minus one into one minus one minus one minus minus plus two, तो ये आ जाएगा minus minus one plus two, ये हो जाएगा वन, ठीक है। और यहाँ पे आ जाएगा two into one minus zero into minus one, तो टू इंटू वन हो जाएगा टू, और जीरो इंटू माइनस वन ये जीरो ही हो जाएगा, तो two minus zero will be equal to what, two, ठीक है। तो ये आ जाएगा टू टू जा फोर, फोर माइनस जीरो फोर। सिमिलरली यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, ये वाला एलिमेंट जो आएगा हमारा, इसका इससे प्रोडक्ट माइनस इन दोनों का प्रोडक्ट, ठीक है। डायगोनली हम यहाँ पे प्रोडक्ट ले रहे हैं और इसका डिफरेंस निकाल लें, ठीक है। तो one one into one one, one minus two into one two, ठीक है। तो वन माइनस टू क्या आएगा, माइनस वन आएगा, तो आ जाएगा माइनस ऑफ माइनस वन, ठीक है। साइन बाद में चेंज कर लेंगे, बस यहाँ पे अभी मैं नंबर्स यहाँ पे एलिमेंट्स पुट कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद फिर साइन कन्वेंशन लगाने के बाद मैं ये बाद में कर दूंगा मैं। अब यहाँ पे सेकेंड रो में सेकेंड एलिमेंट क्या आएगा, ये आ जाएगा one into one one minus zero into one zero, one minus zero is one, ठीक है। तो वन इंटू टू, यहाँ पे आएगा one into two minus zero into one, तो टू माइनस जीरो ये आ जाएगा टू। और यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, यहाँ पे आ जाएगा one into minus one minus one और minus of minus one plus one, तो ये यहाँ तो जीरो ही हो जाएगा ये, ठीक है, राइट। यहाँ पे जीरो आ जाएगा, ये कैंसिल आउट हो रहा है ना डायगोनल्स के प्रोडक्ट्स। और यहाँ पे आ जाएगा one into minus one minus one minus one minus two into one minus one minus two, ये आ जाएगा minus three, minus of minus three, ये प्लस हो जाएगा बाद में आके, उसे बाद में हम साइन पुट कर देंगे, ठीक है। One into minus one minus one minus one minus two into one minus two, minus one minus two, ये आ जाएगा माइनस थ्री, ये भी हमारे पास माइनस थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था, हम यहाँ पे साइन कन्वेंशन के साथ हम यहाँ पे लिखते हैं यहाँ पे कोफैक्टर्स को। तो कोफैक्टर ऑफ ए, इसको मैं सी ऑफ ए से डिनोट करता हूँ, मैं इस तरीके से करता हूँ, ठीक है। तो ये वन यहाँ पे प्लस का है, ये प्लस वन रहेगा, यहाँ पे टू माइनस का है, वैसे प्लस का आया था लेकिन यहाँ पे माइनस का लगेगा, क्योंकि यहाँ पे मैंने आपको बताया था यहाँ पे कोफैक्टर्स में हमारे पास यहाँ पे ऑल्टरनेटिवली साइन कन्वेंशन हम यहाँ पे पुट, पुट करते हैं। फोर यहाँ पे प्लस का ही रहेगा, माइनस ऑफ माइनस वन यहाँ पे वन, ये माइनस का था प्लस हो जाएगा, यहाँ पे ये हो जाएगा वन, ये आ जाएगा माइनस टू, ये आ जाएगा जीरो, ये माइनस ऑफ माइनस थ्री, ये हो जाएगा प्लस थ्री, यहाँ पे पॉजिटिव था तो और यहाँ पे नेगेटिव आ रहा है तो इसलिए यहाँ पे माइनस थ्री, ठीक है। तो I hope आपको कोफैक्टर्स निकालना समझ में आया होगा कि किस तरीके से मैंने यहाँ पे कोफैक्टर्स मैंने फाइंड करे हैं। और अब हमें, हमने यहाँ पे कोफैक्टर्स फाइंड कर लिया है, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या फाइंड कर सकते हैं, एडजॉइंट फाइंड कर सकते हैं, एडजॉइंट ऑफ ए। तो adjoint of A is equal to cofactor of A का ट्रांसपोज, इसका हम सिंपली क्या कर लेंगे, ट्रांसपोज ले लेंगे, यानी कि रोज को कॉलम्स में और कॉलम्स को रोज में हम कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट रो जो है, सॉरी फर्स्ट कॉलम जो है यहाँ पे वन वन जीरो, इसको हम फर्स्ट रो में लिखेंगे, हम इसको कुछ इस तरीके से लिखेंगे one one zero. Similarly second column को सेकंड रो में लिखेंगे minus two one three, third column को थर्ड रो में four minus two minus three. तो ये आ गया हमारे पास क्या, एडजॉइंट ऑफ ए, ठीक है।
तो ए इनवर्स की वैल्यू क्या आएगी? ए इनवर्स की वैल्यू मैंने आपको फॉर्मूला बताया था one upon determinant of A into adjoint of A. तो यह आ जाएगा one by three into adjoint of A, यानी कि यही मैट्रिक्स जो हमने अभी फाइंड करी है, one one zero minus two one three four minus two minus three. तो ये हमारे पास आ गया ए इनवर्स, ठीक है। तो ये हम ये हमारा फर्स्ट पार्ट का आंसर है, ठीक है। सेकंड पार्ट में हमें क्या फाइंड करना है? सेकंड पार्ट में ये हमें लीनियर इक्वेशन, जो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन है, ये हमें फाइंड करना है। हमें एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो तो ए हमारे पास था, मैं हमारे पास जो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन बनी तो हमें किस तरीके से बनेगी? इस तरीके से बनेगी, A x equals to B, then x will be equals to A inverse B, ठीक है। वैल्यूज पुट कर लेते हैं यहाँ पे। एक्स हमारे पास वेरिएबल मैट्रिक्स है, ये हमारे पास एक्स वाई जेड हो जाएगा। ए इनवर्स हमने अभी अभी फाइंड किया है, यह आ जाएगा one by three times of, इसको मैट्रिक्स को मैं नोट कर लेता हूँ, one one zero one one zero minus two one three, और थर्ड रो में हमारे पास क्या है, four minus two minus three, four minus two minus three, ठीक है। और बी मैट्रिक्स हमारे पास यहाँ पे क्या बन जाएगी? बी मैट्रिक्स जो राइट हैंड साइड वाले कोफिशिएंट्स हैं टू फोर वन, यही हमारे पास बी मैट्रिक्स है। तो B matrix will be two four one. बस इन दोनों मैट्रिक्स का हमें प्रोडक्ट लेना है और हमें यहाँ पे एक्स वाई जेड की तीनों की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। Then X Y Z matrix will be equal to, यह जाएगा वन बाई थ्री, इसको हम बाद में मल्टीप्लाई कर लेंगे, पहले इन दोनों मैट्रिक्स को हम सॉल्व कर लेते हैं। तो फर्स्ट रो को कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे तो one into two two plus one into four four plus zero into one, ये तो जीरो ही होता है। सिमिलरली सेकेंड एलिमेंट हमारे पास यहाँ पे आएगा minus two into two minus four plus four into one four plus one into three three, ठीक है। थर्ड एलिमेंट आएगा हमारे पास फोर इंटू टू, यह आ जाएगा एट माइनस टू इंटू फोर, यह आ जाएगा minus eight plus minus three into one, यह आ जाएगा माइनस थ्री, ठीक है। तो ये हमारे पास कुछ आ रहा है, इसको सॉल्व कर लेते हैं, इनको मतलब इनको इन तीनों को, तीनों टर्म्स को ऐड कर लेते हैं। तो यह आ जाएगा टू प्लस फोर आ जाएगा six, minus four four cancel out हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा और प्लस थ्री, तो यहाँ पे थ्री बचेगा सिर्फ, एट से एट भी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे आ रहा है माइनस थ्री। तो इसमें हम वन बाई थ्री को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से हमारे पास एक्स वाई जेड तीनों की वैल्यूज हमें मिल जाएगी, मैट्रिक्स, मैट्रिक्स पूरी मिल जाएगी हमें। ये सिक्स बाई थ्री हो जाएगा two, three by three one, minus three by three minus one. तो इस तरीके से हमने ये लीनियर इक्वेशन हमने सॉल्व करी, सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन को हमने सॉल्व किया है। तो एक्स की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आ गई टू, वाई की वैल्यू आ गई यहाँ पे हमारे पास वन और जेड की वैल्यू आ गई हमारे पास यहाँ पे माइनस वन। तो इस तरीके से हमने ये तीनों वैल्यूज हमने फाइंड करी है। तो ये हमारा इसका सेकंड पार्ट का आंसर हो गया। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा कि किस तरीके से हम मैट्रिक्स मेथड से इसको हम सॉल्व करते हैं और एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड करते हैं और इनवर्स किस तरीके से किसी मैट्रिक्स का हम निकालते हैं using the concept of determinant and adjoint. So thanks for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।